हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आप सभी का आपके अपने YouTube channel sociology with Sangeeta में मैं संगीता स्वागत करती हूं। और इस चैनल के माध्यम से हम लोग sociology के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के प्रिपरेशन करते हैं, चाहे वो हमारा UGC NET, UP PGT, Jharkhand lady supervisor, Bihar state TET, sociology से रिलेटेड कोई भी टॉपिक हो तो वो आपको हर एक एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। और आज के क्लास में हम लोग EMILE DURKHEIM जी के संदर्भ में उनकी बुक्स, उनकी थ्योरी से रिलेटेड MCQ को कवर करेंगे। कल के रात की क्लास में हम लोगों ने थ्योरी किया था और आज उसी से रिलेटेड MCQ रहेगा। और ये जो क्लास है ये आपको आपके sociology के कोई भी एग्ज़ाम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। और एक ही क्लास में हम लोग जितने भी MCQ EMILE DURKHEIM जी से रिलेटेड होंगे उन सभी को कवर करेंगे। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ कि आप लोगों का सपोर्ट मेरे साथ बना रह रहा है। आप लोग बहुत अच्छे प्रकार से आप लोग का रिस्पॉन्स आ रहा है, आपके बहुत अच्छे अच्छे कमेंट आ रहे हैं, जिससे मुझे बहुत ही ज़्यादा मोटिवेट हो रही हूँ ताकि आप तक और अच्छे ढंग से क्लास को मैं लेकर आ सकूँ, ताकि मेरे साथ द्वारा जो भी मटेरियल प्रोवाइड किया जा रहा है वो आपके लिए, आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल हो। तो चलिए क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज के क्लास में हम लोग क्या देखेंगे तो EMILE DURKHEIM जी की थ्योरी को देखेंगे। तो EMILE DURKHEIM जी से जो पहला फर्स्ट क्वेश्चन आता है वो ये है कि उन्होंने प्रत्यक्षवाद के संदर्भ में कौन के उत्तराधिकारी के रूप में किसको माना गया है? Karl Marx, Emile Durkheim, Karl Popper या मैक्स वेबर को। तो कल मैंने पहले ही बताया था कि अगस्त कॉम्ट जी तो समाजशास्त्र के जनक हैं ही, लेकिन उनके जो वास्तविक उत्तराधिकारी है वो किनको माना जाता है? तो EMILE DURKHEIM जी को माना जाता है। उन्होंने किसका विचार दिया था? तो उन्होंने प्रत्यक्षवाद के विचारों ने सामाजिक चिंतन को एक नई दिशा प्रदान की थी। दुर्खैम जी को फ्रांस में सामाजिक चिंतन को आगे बढ़ाने का श्रेय दिया जाता है। वस्तुतः समाजशास्त्र के जनक कॉम्त के उत्तराधिकारी माने जाने वाले फ्रांसीसी विद्वान EMILE DURKHEIM जी हैं। इन्होंने समाजशास्त्र को वैज्ञानिक धरातल पर दृढ़ करने में विशेष भूमिका निभाई। मतलब उनके द्वारा ये बोला गया था कि हम वैज्ञानिक माध्यम से अध्ययन करके समाजशास्त्र की जो विषय वस्तु है उसको ला सकते हैं, उसको कोई भी उसका फैक्ट को हम लोग लेके आएंगे। इसके लिए उन्होंने प्रत्यक्षवाद का सिद्धांत को भी अपनाए थे। हुए सेकंड क्वेश्चन है कि समाजशास्त्र में सामाजिक तथ्यों के अध्ययन पर किसने बल दिया? देखिए sociology में की फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। सामाजिक तथ्य यानी सोशल फैक्ट के बारे में कौन बात करते हैं? तो EMILE DURKHEIM जी करते हैं। इन्होंने सामाजिक संरचना एवं प्रकार्य के बीच अन्योन्याश्रय संबंध बताया है। सामाजिक संरचना का निर्माण सामाजिक तथ्यों यानी सोशल फैक्ट से होता है। प्रत्येक सामाजिक तथ्य सामाजिक संरचना के लिए निश्चित प्रकार्य होता है और प्रकार्यों के आधार पर ही सामाजिक तथ्य एक दूसरे से मिलकर एक विशेष सामाजिक संरचना का निर्माण करते हैं। प्राचीन संरचना में सामाजिक तथ्यों के बीच एक संबंध मशीन की पुर्जों की भांति होता है, जिसे उन्होंने सहज एकता या यांत्रिक एकता कहा है।
ठीक है, उन्होंने इसके बारे में संदर्भ में बात की है। हमारा थर्ड क्वेश्चन है कि दुर्खीम के अनुसार सामाजिक तत्वों में दो विशेषताएं होती हैं। एक होते हैं बाह्यता, मतलब क्या बोल रहे हैं, जो सोशल पैक्ट है वो बाहरी तौर पे हम लोग को रिलेटेड रखता है, और एक क्या होता है आंतरिकता, गतिवाद या बाध्यता। तो क्या हो जाता है उसका राइट आंसर हो जाएगा बाध्यता। जैसे देखिए कोई भी हम लोग धार्मिक कृत्य करते हैं तो वो हम लोग क्या होता है, एक बाहरी तौर पे समाज की हमको लगता है कि हम कर रहे हैं, लेकिन वो हमको समाज करवाता है, ठीक है, इसलिए बाह्यता और बाध्यता इसके फैक्ट हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 4 बोला जा रहा है कि निम्नांकित समाजशास्त्रियों में किसने व्याधिकीय सामाजिक तथ्यों की व्याख्या की है। तो EMILE DURKHEIM जी ने सामाजिक तथ्य दो प्रकार बताए हैं। एक तो उन्होंने सामान्य नॉर्मल तथा व्याधिकीय यानी पैथोलॉजिकल के बारे में वे बात करते हैं, और इसके बात करते हुए इसको क्या बताते हैं कि जो सामान्य सामाजिक तथ्य में वे तथ्य आते हैं जो सामाजिक जीवन को संगठित करते हैं, जबकि व्याधिकीय सामाजिक तथ्यों में सामाजिक जीवन को विघटित करने वाले तथ्य आते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 पूछा जा रहा है कि निम्नांकित समाजशास्त्रियों में किसने स्वयं समाजशास्त्र में डॉक्टर की उपाधि धारण कर फ्रांस में समाजशास्त्र विभाग की स्थापना की थी। तो समाजशास्त्र में डॉक्टरेट की उपाधि किन्होंने धारण की थी, तो उस विषय से लेकर तो EMILE DURKHEIM जी ने पेरिस तथा फ्रांस के विभिन्न विद्यालयों में वे दर्शन शास्त्र की भी शिक्षा उन्होंने प्राप्त की थी। बाद में उन्होंने प्रसिद्ध प्रायोगिक जो मनोचिकित्सक थे विलियम वुंड के द्वारा शिक्षा प्राप्त करने के लिए एक वर्ष जर्मनी में बिताए। उन्होंने बॉर्डियोक्स विश्वविद्यालय में प्रोफेसरशिप प्राप्त की। उन्होंने समाजशास्त्र पर फ्रांस के विश्वविद्यालय में पहली शिक्षा प्रदान की, इसलिए उनको पहला अकादमिक शिक्षक भी बोला जाता है। बाद में पेरिस विश्वविद्यालय द्वारा समाजशास्त्र में डॉक्टर की उपाधि धारण की तथा वहीं पर अपने मृत्यु पर्यंत यानी 1917 तक उन्होंने वहाँ पे शिक्षा प्रदान की। उनको फर्स्ट प्रोफेसर भी बोला जाता है, समाजशास्त्र विषय का फर्स्ट प्रोफेसर नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर 6 पूछा जा रहा है कि यांत्रिक समेक्य का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया। यांत्रिक समेक्य, ठीक है, किनके द्वारा दिया गया है, मार्क्स, दुर्खीम, वेबर या कौंत। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दुर्खीम महोदय। इन्होंने अपनी पहली पुस्तक division of labour in society, जो श्रम विभाजन का सिद्धांत दिया था, इसमें दुर्खीम जी ने समाज को आदिम से आधुनिक तक उद्विकास की प्रक्रिया के विश्लेषण की अपनी विधि को स्पष्ट किया है। उन्होंने समाज का वर्गीकरण सामाजिक एकता की प्रकृति के आधार पर किया जो उस समाज में विद्यमान थी। उन्होंने यह तर्क दिया कि जहां आदिम समाज का संगठन यांत्रिक एकता पर आधारित था, वही आधुनिक समाज का संदेह जो आधार है वो सावयवी एकता पर आधारित है। यांत्रिक एकता का आधार व्यक्तिगत एकरूपता होती है। यह कम जनसंख्या वाला समाजों में पाई जाती है। यह विशिष्ट रूप से विभिन्न स्वावलंबित समूह होते हैं, जहां प्रत्येक व्यक्ति एक विशिष्ट समूह के अंतर्गत एक जैसे क्रियाकलापों तथा प्रकार्यों में लिप्त रहता है। ये सब देखिए, उसका अगर अंतर आपको समझना है तो ऐसे पढ़ सकते हैं। चूँकि व्यक्तियों की एकता अथवा आपसी बंधन समरूपता तथा व्यक्तिगत संबंधों पर आधारित होते हैं, अतः इस प्रकार के समाज किसी भी प्रकार की विषमता के प्रति सहिष्णु नहीं होते तथा समाज के किसी प्रकार के मानदंड की अवहेलना करने पर कठोर दंड दिया जाता है। दूसरे शब्दों में यांत्रिक एकता पर आधारित समाजों में दमनकारी कानून लागू होते हैं, जबकि सामाजिक मान्यताओं से विचलन को रोका जा सके। ऐसा इसलिए था क्योंकि व्यक्ति तथा समाज आपस में जुड़े हुए थे और उनकी आशंका रहती थी कि आचरण की मान्यताओं को भंग होने से समाज बिखर जाएगा। अगर हम समाज के अंतर्गत रह के समाज के विरोधी कोई काम करेंगे तो हमको क्या सजा नहीं मिलेगी? नहीं तो फिर कोई सब तो फ्री हो जाएगा अपना कोई भी काम करने के लिए। क्वेश्चन नंबर 7 पूछा जा रहा है कि निम्नांकित में से किसने यांत्रिक एकता और सावयविक एकता में भेद किया है? यांत्रिक एकता, सावयविक एकता, EMILE DURKHEIM जी कीवर्ड है, याद रखिएगा, बहुत अच्छा आपको याद हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 8 पूछा जा रहा है कि यांत्रिक एवं सावयविक एकता के आधार पर सरल और औद्योगिक समाज में किसने अंतर स्पष्ट किया है? तो यांत्रिक और सावयविकता किस कौन हो जाएंगे? EMILE DURKHEIM जी हो जाएंगे। इन्होंने यांत्रिक एकता और सावयविक एकता में भेद किया है। हमारा क्वेश्चन नंबर 9 पूछा जा रहा है कि यांत्रिक एवं सावयविक एकता का विवेचन किनके द्वारा किया गया है? तो EMILE DURKHEIM जी के द्वारा किया गया है। यांत्रिक एकता एवं सावयविक एकता में उन्होंने इसका विवेचन करके भेद बताया। क्वेश्चन नंबर 10 पूछा जा रहा है कि दुर्खीम के अनुसार सावयवी एकता किन समाजों की विशेषता है? आदिम समाज, आधुनिक समाज, ग्रामीण समाज या अविकसित समाज। तो सावयवी एकता जो है ये आधुनिक समाज की विशेषता है और यांत्रिक एकता को आदिम समाज के साथ जोड़ा जाता है। एकात्मकता के आधार पर समाज का वर्गीकरण किसने किया है? तो कौन हो जाएंगे? EMILE DURKHEIM जी हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 12 पूछा जा रहा है कि सरल समाजों में किस प्रकार की सामाजिक एकता पाई जाती है? सरल समाजों में किस प्रकार की पाई जाएगी? तो इसमें यांत्रिक एकता आपको देखने को मिलेगी। जो सरल समाज होते हैं उसमें कैसा होगा? यांत्रिक एकता। और सावयविक एकता आधुनिक समाज में हमें देखने को मिलेगी। सरल समाजों में सामाजिक एकता यांत्रिक एकता के रूप में पाई जाती है। सामाजिक सदस्य यंत्रवत सामूहिक चेतना में भाग लेते हैं और इसे बनाए रखना अपना निर्धारित कर्तव्य समझते हैं। ऐसी संश्लिष्टता, समरूपता और नैतिक सदृश्यता से उत्पन्न होती है। सभी सदस्य सामाजिक मूल्यों, धार्मिक कृत्यों, क्रियाकलाप, सामाजिक प्रथाओं और मान्यताओं के प्रति समान भावना रखते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 पूछा जा रहा है कि दुर्खीम के अनुसार दुर्खिम ने सामाजिकता को विभिन्नता पर आधारित बताया है, जैसे सजीव, तर्कशील, धर्मनिरपेक्ष या उपयुक्त सभी। तो सामाजिकता की वे विभिन्नता किस आधार पर बताते हैं? सजीवी के आधार पर कि धर्मनिरपेक्ष पर के आधार पर कि तर्कशील या उपयुक्त सभी हो जाएगा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सजीवी के आधार पर। दुर्खिम ने सामाजिकता की को जो विभिन्नता है उसका आधार सजीवी के आधार पर बताया है, यानी ऑर्गेनिक। आधुनिक समाज में श्रम विभाजन और विशेषीकरण होते हुए व्यक्ति और व्यक्ति में, व्यक्ति और समूह में, समूह और समूह में एक पारस्परिक संबंध, पारस्परिक निर्भरता एवं एकता है। दुर्खिम के अनुसार सभी जो सार्वजनिक एकता है वो ऑर्गेनिक सोसाइटी के अंतर्गत बिलोंग करते हैं। किसने कहा है कि समाज ही वास्तविक देवता है? बहुत इंपॉर्टेंट कथन है ये। किसका कथन है? EMILE DURKHEIM जी का है, क्योंकि वो समाज को ही मेन हीरो मानते हैं कि समाज ही सब कुछ है, वो व्यक्ति को गौण मानते हैं। तो ये इसमें उन किसमें बात की है? तो उनकी दुर्खिम जी की जो उनकी पुस्तक थी elementary forms of religious life, इसमें वे धर्म की प्रकृति, उसकी उत्पत्ति, प्रभाव आदि का विस्तृत उन्होंने विवेचन किया था। उसने समाज को ही देवता माना है और कहा कि धर्म सामूहिक चेतना का प्रतीक है। उन्होंने लिखा है कि आदिम मानव इतना बुद्धिमान नहीं था कि वो प्राकृतिक और अलौकिक घटनाओं को उसी रूप में समझ पाता जिस रूप में इस सिद्धांत के प्रतिपादकों ने समझा है। धर्म कोई इतनी सरल वस्तु भी नहीं थी कि जिसे प्रतिध्वनि, परछाई, स्वप्न व मृत्यु आदि अनुभवों के आधार पर ही समझा जा सके। धर्म का वास्तविक आधार तो स्वयं समाज है, इसलिए वो लिखते हैं कि स्वर्ग का समाज एक महिमा मंडित समाज है। ये भी इम्पोर्टेंट कथन है, ये भी EMILE DURKHEIM जी का है। और धर्म समाज की अवहेलना नहीं कर सकता, वो तो समाज की प्रतिमा है, अतः वास्तविक देवता कौन है? तो वो समाज है। किसने समाज को ईश्वर के समकक्ष माना है? तो समाज को ईश्वर के समकक्ष किनके द्वारा माना गया है? EMILE DURKHEIM जी के द्वारा। धर्म वास्तविक है परंतु ईश्वर धर्म का सार नहीं है, ये किसका कथन है? तो ये जो कथन है ये EMILE DURKHEIM जी का है। ठीक है, धर्म वास्तविक है परंतु ईश्वर धर्म का सार नहीं है, ये कथन किनके द्वारा कहा गया है? तो EMILE DURKHEIM जी के द्वारा कहा गया है। और धर्म को वो वास्तविक देवता मानते हैं समाज के लिए। उपयुक्त जो कथन है ये समाजशास्त्री से, अतः ये जो क्वेश्चन है आंसर गलत हो गया था, तो इसमें उन्होंने इसका जो आंसर हो जाएगा वो EMILE DURKHEIM होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे कुंजी में आंसर उस समय नहीं दिया गया था। क्वेश्चन नंबर 17 पूछा जा रहा है, क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसने जनसंख्या घनत्व को श्रम विभाजन से संबंध माना है? EMILE DURKHEIM जी, उन्होंने जब अपना श्रम विभाजन का सिद्धांत दिया तो वे बता दें कि जनसंख्या जो है वो मेन फैक्ट है श्रम विभाजन का। लेकिन दुर्खाइम जी का यो मत था प्राचीन समाज में श्रम विभाजन स्पष्ट नहीं था और सरल समाज के बारे में बात करते हैं। सामाजिक आवश्यकताएं भी कम थी, इससे समाज के अंगों के कार्य भी सीमित थे। जैसे जैसे जनसंख्या एवं हमारी आवश्यकता बढ़ती है वैसे वैसे मैंने आपको उदाहरण दे के भी बताया था कि कोई परिवार में सदस्य पहले लिंग और आयु के हिसाब से श्रम विभाजन होता था, फिर सदस्यों के कर्म के हिसाब से फिर श्रम विभाजन होता था। क्वेश्चन नंबर 18 पूछा जा रहा है कि आर्थिक संस्था मानते हुए समाज में श्रम विभाजन के प्रकारों का विश्लेषण किसने किया है? आर्थिक संस्था मानते हुए समाज में श्रम विभाजन के प्रकारों का विश्लेषण EMILE DURKHEIM जी ने किया है। श्रम विभाजन एक प्रकार का आर्थिक सहयोग है, इसकी उत्पत्ति समाज द्वारा निर्धारित होती है। EMILE DURKHEIM इसे सामाजिक तथ्य कहते हैं। दुर्खाइम जी ने आर्थिक संस्था मानते हुए समाज में श्रम विभाजन के प्रकारों का विश्लेषण किया है। इनके लिए एकता समाज का नैतिक बल है तथा वो सहयोग और एक तरह का समाज के प्रकारों को समझने के लिए बुनियादी अवयव है। श्रम विभाजन समाज की आवश्यकताओं की पूर्ति करता है। श्रम विभाजन एक ही समय में जहां प्रकृति का नियम है वहीं दूसरी ओर मनुष्य व्यवहार का नैतिक नियम को मानता है। क्वेश्चन नंबर 19 पूछा जा रहा है कि शास्त्रीय समाजशास्त्रियों में किसने तुलनात्मक विश्लेषण में परिमाणात्मक विधि का प्रयोग किया है? तो EMILE DURKHEIM जी हो जाएंगे। दुर्खाइम जी ने तुलनात्मक विश्लेषण में परिमाणात्मक विधि का प्रयोग किया है। उनके अनुसार समाजशास्त्रीय व्याख्या कारणात्मक संबंधों की खोज में निहित है। प्रकृति विज्ञान इसे प्रयोगों के द्वारा प्राप्त करते हैं, परंतु समाजशास्त्र में यह संभव नहीं है, इसलिए दो या दो से अधिक सामाजिक तथ्यों की तुलना की जाती है। क्वेश्चन नंबर 20 पूछा जा रहा है कि सामूहिक प्रतिनिधान की अवधारणा किनके द्वारा की गई है? सामूहिक जो प्रतिनिधान है इसकी अवधारणा EMILE DURKHEIM जी ने की है। प्रतिनिधान मतलब प्रतीक चिन्ह में हो जाएगा, जैसे स्वास्तिक चिन्ह हो गया, देश का झंडा हो गया, ये सब चीज़ें जो आती हैं। तो समाज द्वारा मान्य उन विचारों, धारणाओं, भावनाओं तथा प्रतीकों को सामूहिक प्रतिनिधान की संज्ञा दी गई है, जो सामूहिक रूप से समस्त जो समूह का प्रतिनिधित्व करते हैं। उन्हें समाज के सदस्य आदर की दृष्टि से देखते हैं। इनका निर्माण सामाजिक अंतर्क्रियाओं के दौरान या व्यक्तिगत चेतना के पारस्परिक प्रभावों के फलस्वरूप होता है। यही बाद में सामाजिक प्रतीकों के रूप में विकसित हो जाते हैं। यह प्रतीक समाज के अधिकांश सदस्यों द्वारा मान्य होने के कारण सामाजिक जीवन के विभिन्न पक्षों का प्रतिनिधित्व करते हैं। सामूहिक रूप से प्रतिनिधित्व करने वाले इन प्रतीक के लिए दुर्खाइम जी ने इसे सामूहिक प्रतिनिधान की अवधारणा दी है। जैसे आप हमारा राष्ट्रीय ध्वज हो जाता है, सामूहिक प्रतिनिधान के एक श्रेष्ठ उदाहरण है जो समूह विशेष अर्थात किसी राष्ट्र की भावनाओं का प्रतिनिधित्व करता है। ठीक है, हम लोग देश के झंडा को उसको सबसे पूजनीय मानते हैं। फिर देखिए क्वेश्चन पूछा गया है कि सामूहिक प्रतिनिधान के अध्ययन से संबंधित ये किसका मत है? तो ये मत किसका हो जाएगा? इमाइल दुर्खैम जी का। पीजीटी परीक्षा 2016 और 21 में पूछा गया, इसलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पढ़ना चाहिए। समाजीकरण के सामूहिक प्रतिनिधान के सिद्धांत को किसने प्रतिपादन किया है? तो इमाइल दुर्खाइम जी ने सामूहिक प्रतिनिधान के सिद्धांत को प्रतिपादित किया है। क्वेश्चन नंबर 23 पूछा जा रहा है कि किस विद्वान को समाजशास्त्र में प्रकार्यवादी परिप्रेक्ष्य की शुरुआत करने का श्रेय दिया जाता है? प्रकार्यवादी परिप्रेक्ष्य की शुरुआत करने का श्रेय किनको जाता है? तो इमाइल दुर्खाइम जी को जाता है। समाजशास्त्र में प्रकार्य की अवधारणा का प्रयोग जो है वो 19वीं शताब्दी में अगस्त कॉम्त तथा हर्बर्ट स्पेंसर द्वारा किया गया था। इन्होंने सावयव मानव समाज तथा जैविकीय सावयव की कार्य प्रणाली में काफ़ी सदृशता देखी, किंतु इसे व्यवस्थित एवं एक वैज्ञानिक अवधारणा के रूप में प्रयोग किए जाने का श्रेय इमाइल दुर्खाइम जी को जाता है। दुर्खाइम ने सावयवी सदृशता का सहारा लेते हुए अवधारणा का प्रयोग स्पेंसर से भिन्न रूप में किया है। क्वेश्चन नंबर 24 पूछा जा रहा है कि किसने लिखा है कि समाज स्वतः स्फूर्त है? तो इसका जो राइट आंसर है वो हो जाएगा इमाइल दुर्खाइम जी ने सामाजिक तथ्यों की विशेषता के लिए सुई जेनरी, जो आपका फ्रांसीसी भाषा में था उसी का हिंदी था, स्वतः स्फूर्त शब्द का उन्होंने प्रयोग किया था। और इसका अभिप्राय है सामाजिक तथ्य अपने नितांत स्वतंत्र रूप में विद्यमान रहते हैं, यह सामाजिक तथा समाजशास्त्र के प्रतिनिधित्व होते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 पूछा जा रहा है कि दुर्खिम के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी एक विशिष्ट विशेषता सामान्य चेतना की नहीं है? जो सामान्य चेतना है उसकी विशेषता नहीं है। घनत्व, तीव्रता, आयतन या निर्धारण। तो दुर्खिम के अनुसार आयतन, तीव्रता और निर्धारण सामान्य चेतना की विशिष्ट विशेषता है, जबकि घनत्व सामूहिक चेतना की विशिष्ट विशेषता है। इसको आप लोग कंपैरिजन को इसका जो अंतर है उसको याद रखिएगा, इससे आप इसको समझ जाइएगा। क्वेश्चन अगर आता है इस प्रकार का तो घनत्व किसका हो जाएगा? सामूहिक चेतना का, और बाकी सब है सामान्य चेतना का। क्वेश्चन नंबर 26 पूछा जा रहा है कि दुर्खिम ने किस जनजाति को विस्तृत अध्ययन कर टोटमवाद की अवधारणा को विकसित किया था? कौन सा जनजाति का वे अध्ययन किए थे? तो वे ऑस्ट्रेलिया के अरुंटा जनजाति का विस्तृत अध्ययन किए थे और उसी के फलस्वरूप वे टोटमवाद की अवधारणा को वे विकसित किए थे। इसलिए टोटमवाद को वे धर्म का अति प्राचीन रूप भी मानते हैं। क्वेश्चन नंबर 27 पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किसने ऑस्ट्रेलिया की अरुंटा जनजाति का अध्ययन किया था? तो अरुंटा जनजाति का अध्ययन किनके द्वारा किया गया था? इमाइल दुर्खाइम जी के द्वारा। दुर्खाइम जी ने सबसे पहले आदिम धर्म का प्रकार बताया है, क्या है, कौन सा है? तो वो कौन सा हो जाएगा? टोटमवाद हो जाएगा। सब बताया हुआ कल के थ्योरी में है।
हमारा क्वेश्चन नंबर 29 पूछा जा रहा है कि EMILE DURKHEIM ने समाजशास्त्र की प्रकृति के विषय में क्या विचार दिया है, कि समाजशास्त्र की जो प्रकृति है ये कलात्मक है कि वैज्ञानिक है कि दार्शनिक है कि साहित्यिक है। तो उन्होंने समाजशास्त्र की प्रकृति को वैज्ञानिक पद्धति माना है। समाज की वैज्ञानिक समझ जिसे दुर्खीम विकसित करना चाहते थे वो नैतिक तथ्यों की मान्यता पर आधारित थी। उन्होंने लिखा कि नैतिक तथ्य अन्य तथ्यों की तरह घटित होते हैं, वे क्रिया के नियमों से बने हैं जो विशेष गुणों द्वारा पहचाने जाते हैं। उनका अवलोकन, वर्णन तथा वर्गीकरण किया जा सकता है। वे विशेष कानूनों के द्वारा समझाए जा सकते हैं। दुर्खीम के अनुसार नैतिक संहिताओं से सामाजिक परिस्थितियों की व्युत्पत्ति हो सकती है। इसने समाजशास्त्र को प्राकृतिक विज्ञान के समान बना दिया है। उनकी ये बृहत उद्देश्य समाजशास्त्र को एक वैज्ञानिक संकाय के रूप में स्थापित करने के बहुत निकट थे। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि दुर्खीम के अनुसार जो मानव अभिकरण है कि वह किनके द्वारा निरुद्ध होता है। तो दुर्खीम ने जो मानव अभिकरण है ये किसके बारे में बताया? राजनीतिक प्रक्रिया, आर्थिक संसाधन, सामाजिक संरचना या दूसरे कर्ताओं के अभिकरण। तो दुर्खीम जी के अनुसार जो मानव अभिकरण है यह सामाजिक संरचना के द्वारा निरुद्ध होता है। दुर्खीम को आधुनिक समाजशास्त्र का संस्थापक और समाज वैज्ञानिक शब्दावली में दुनिया का पहला आधिकारिक समाजशास्त्री भी माना जाता है। इन्होंने मानव अभिकरण की बात की है और किसके संदर्भ में? तो सामाजिक संरचना के संदर्भ में बात की है। तो I hope आप लोगों को आज का जो क्लास है वो आपके एग्जाम के लिए हेल्पफुल रहा होगा। इसी प्रकार से आप लोग चैनल के साथ बने रहिए। हम लोग sociology के सारे टॉपिक्स को यूनिट वाइज इसे ज़रूर कवर करेंगे। मेरे चैनल के साथ बने रहने के लिए आप सभी का thank you.